सभी लोग को मेरा नमस्कार। और बहुत टाइम से मैं ये वीडियो बनाने वाला भी था और बहुत सारे लोग के कमेंट्स भी आए थे कि आपकी sketchbook एक टूर की एक वीडियो आप प्लीज़ बनाइए। सो मैं आप, मैंने आप लोग के लिए एक वीडियो बनाई है और सो आई होप आप लोग को अच्छी लगेगी। और जिन लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे कि मैं आगे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए बनाता रहूँ। और आप जो मेरा चैनल में आपको drawings, watercolor different type की चीज़ें भी आपको देखने को मिलेंगी। और जैसे कि अभी तो कोविड की वजह से जो कि एग्जीबिशंस बंद हैं, सो मैंने एग्जीबिशन की वीडियोस भी डाली हैं जो मैंने लास्ट विजिट विजिट किए हैं, सो आपको उसमें देखने को मिल जाएगा। और भी बहुत सारी चीज़ें जो इंटरेस्टिंग चीज़ें मैं आपको बताता रहूँगा। सो आज की जो वीडियो है वो एक sketchbook tour की है। जितना ही मैंने अभी तक काम किया है, अभी तो मैं आपको कुछ लिमिट sketchbook के स्केचेस दिखा रहा हूँ। सो जो मेरे पास हैं, आप ऐसे तो बहुत सारे हैं, बट फिर जो मुझे लगा कि हाँ मुझे आप लोग को दिखाने चाहिए, जिससे कि आपको बहुत कुछ सीखने को मिल सकता है। एक होती है मोटिवेशन, यानी कि उसको आपको देख के मोटिवेशन खुद को काम करने को मिलेगी। सो उस चीज़ के लिए मैंने एक वीडियो बनाई है और आप देख सकते हो मेरे डिफरेंट टाइप की sketchbook यहाँ पे हैं और बहुत सारी हैं। सो सारी मतलब फिल हो चुकी हैं और मैं स्टार्टिंग करता हूँ sketchbook से। सो अभी एक पिकासो का sketch मैंने बनाया था चारकोल में, सो आप देख सकते हो। ये सारा रेगुलर प्रैक्टिस वर्क है मेरा और ये कुछ पेन पेन में hatching and cross hatching use करके मैंने बनाए हैं स्केचेस। और ये मैंने फैबर कैसल का ब्रश पेन यूज़ करके sketch बनाया है। सो इफेक्ट दे सकते हो, डिफरेंट टाइप के अलग अलग आपको टेक्सचर देखने को मिलेगा हर चीज़ में। और ये एक मैंने पेंसिल शेडिंग में पोर्ट्रेट बनाया था। ये सारे जो भी रिसेंटली जो भी मैं प्रैक्टिस काम करता रहता हूँ, सो आप देख सकते हैं इसमें डिफरेंट टाइप के स्केचेस। और ये भी एक पेन से, ब्रश पेन से बना हुआ sketch है। अब वही है कि पेन से काम करने से आपके अंदर के एक जो एक जो डर होता है वो दूर हो जाता है, यानी जो मिस्टेक्स हम करने लगते हैं मुझे दूर हो जाती है। सो आप देख सकते हो किस तरीके से मैंने लाइंस यूज़ करी हैं इसमें। और ये है कि डायरेक्टली विदाउट मैंने पेंसिल यूज़ नहीं किया, डायरेक्टली मैंने ब्रश पेन यूज़ किया है। सो इसमें आप देख सकते हो सारा प्रैक्टिस वर्क है। इसकी मैंने वीडियो ही बनाई है यूट्यूब में, जो आप देख सकते हैं। ये भी एक पेंसिल में पोर्ट्रेट बनाया था। और बस वही हर चीज़ में आपको अलग अलग इफेक्ट देखने को मिल जाएगा, जिसमें जितना टाइम लेके हम काम करेंगे उतना ही वो चीज़ डिटेल में निकल के आएगी। वो तो एक नॉर्मल सी बात है। और ये भी एक sketch है हैचिंग में, आप देख सकते हैं। सो, कुछ लाइंस एंड स्ट्रोक्स आप देख सकते हैं मेरी sketching में कैसे मैंने फिनिश लाइंस दी हैं, क्योंकि जो आपकी लाइन से ही आपका दिखता है कि आपको कितना डर लगता है, बट एक एक जहाँ डर दूर हो जाता है वहाँ पे आपकी लाइन स्ट्रेट्स आएंगे और बिना डर के आप कोई भी काम कर सकते हो। सो ये कुछ स्केचेस हैं और इन मुश्किल फाइव मिनट का ऐसे जल्दी जल्दी में किया गया काम है, सिंपल सा एक नॉर्मल sketch, जैसे प्रैक्टिस वर्क है। सो आप ये देख सकते हैं।
सो ये डिफरेंट टाइप के मेरे वर्क हैं। सो, मेरा दिखाने मतलब यही था कि आप देखिए एंड आप भी काम करिए, जिससे कि आपको भी एक अच्छा लगे कि हाँ कैसे काम मैंने किया है, जितनी मैंने अभी जर्नी अपनी तय करी है उसमें कितने मैंने काम किए होंगे। बहुत सारे स्केचेस हैं, मतलब हज़ारों स्केचेस हैं, बट कुछ स्केचेस जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। सो ये मेरी दादी माँ का sketch है, आप देख सकते हैं। और ये स्केचेस आपको मेरे इंस्टाग्राम पेज पे भी मिल जाएंगे। एंड जिन लोगों ने मेरे को अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है सो आप मेरा पेज फॉलो कर सकते हैं, शैंकी art करके है, उसका मैं नेम आपको बता देता हूँ, S H N K Y A R T, Shanky art. So आपको इंस्टा पे मेरे जो रेगुलर मैं काम करता रहता हूँ आपको दिख जाएगा। तो जो मेरा इंस्टा हैंडल जो मैंने आपको बताया, मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ, S H N K Y A R T. So आप देख सकते हैं। और अभी मेरी ऑनलाइन क्लासेस भी चल रही हैं, watercolor हो गया, sketching का हो गया। सो अगर जिसको ज्वाइन करना है वो ज्वाइन भी कर सकता है। अगर किसी को मेरे से पर्सनल कांटेक्ट करना है तो मेरा व्हाट्सएप नंबर लिख लीजिए, nine double five nine four eight zero nine eight nine. So जिसको कुछ सीखना है मेरे से पर्सनली तो वो सीख भी सकता है। सो आप देख सकते हैं कि स्केचेस डिफरेंट टाइप के हैं, ये सब मेरा प्रैक्टिस वर्क है, जो भी मेरे को मन किया वो मैंने किया। मैं ये नहीं कहता हूँ रेगुलर आप काम करोगे आपके काम में इंप्रूवमेंट दिख जाती है। सो आप देख सकते हो मेरा चारकोल sketch है। सो एक फील वही ना, रेगुलर आप काम करोगे आपके काम में फिनिशिंग खुद ब खुद दिख जाएगी। और अभी जो मैंने ये एक sketch देख सकते हैं, टू कलर से किया गया है, रेड एंड ब्लू से, कितने का अच्छा फील आ रहा है। बस एक बात ही नहीं, बात आप कुछ भी टूल यूज़ करें, बस अगर आपका काम अच्छा है तो आप कुछ भी बना सकते हो कैसे भी। सो ये चीज़ आप देख सकते हैं। सो अभी तो ये जो स्टार्टिंग स्केच बुक थी, इसमें नॉर्मली स्केचेस ख़त्म हो गए हैं। और कुछ स्केचेस मैं आपको और दिखाता हूँ जो कि नॉर्मली बेसिकली मैं करता हूँ, जो कुछ पेन से किए गए sketch जो जो उसमें बेस्ट बेस्ट मैं आपको दिखा देता हूँ। सो आई होप आपको अच्छा लगेगा। सो ये मेट्रो में किए गए स्केचेस हैं, क्योंकि मैं दिल्ली में रहता हूँ तो मेट्रो मैं मॉर्निंग में जाता था कॉलेज, तो आप जो भी ऐसे पोजेज मिलते थे मैं sketch करता था लाइव। ये सारे लाइव काम है, ये मेट्रो का नहीं है, बट फिर भी आप कम लाइन में एक फील लेना है, नहीं एक अच्छे आर्टिस्ट की क्वालिटी ये होती है कम लाइन में एक अच्छा फील निकाल लेना, ये कि बहुत बड़ी बात है। स्पीड में काम करना, स्पीड बहुत ज़रूरी है काम में। सो आप ये देख सकते हैं, ये भी डिफरेंट टाइप के स्केचेस हैं। सो I hope आप, आपको अच्छा लग रहा होगा, और जैसा भी आपको लगे तो प्लीज़ मेरे को आप बताइएगा कैसा भी, जैसा भी आपको काम लगे। ये डिफरेंट टाइप के, ज़रूरी नहीं ह्यूमन फिगर, आप कुछ भी sketching में आप कुछ भी कर सकते हो। ये क्राफ्ट म्यूजियम दिल्ली में 2019 में मैंने बनाया था। सो ये कि रेगुलर काम करने से आपकी जो डर होता है sketching वो दूर हो जाएगा। और मैं तो यही बोलता हूँ कि जितना live sketches करोगे उतनी अच्छी बात होगी। सो आप ये देख सकते हैं, थोड़ा सा फोर्थ सॉर्टिंग में है sketch है ये।
ये कुछ मेट्रो में किए गए स्केचेस लाइव हैं। तो लाइव करने में बहुत अच्छी बात है, लाइव जितना हम काम करेंगे उतनी एक अच्छी बात होगी। ये पेन से किया का किया गया काम है। ये भी कुछ स्केचेस हैं, आप देख सकते हैं। स्ट्रोक्स देख सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मेन क्या होता है स्ट्रोक्स कैसे लगा रहे हैं। कुछ लोग डर डर के स्ट्रोक्स लगाते हैं, तो थोड़ा सा वो लोग लाइंस की पहले प्रैक्टिस करें स्केच बुक में। जितने बड़े पेपर में आप लाइंस की प्रैक्टिस करोगे उतनी अच्छी बात होगी। तो ये आप देख सकते हैं हैचिंग एंड क्रॉस हैचिंग मैंने पोर्ट्रेट बनाया है एक, और ये अब थोड़ा पेंसिल शेडिंग में जो मन करे वो बनाओ। मैं ये नहीं कहता हूँ कुछ भी, आप घर में जो भी दिख रहा है आप उसको ड्रॉ करने की कोशिश करो। उससे क्या होगा कि एक आपका जो डर होगा वो दूर होगा। क्योंकि अगर sketching सीखनी है तो आपको लाइव काम करना पड़ेगा और जो चीज़ सामने है पहले उसको बनाने की कोशिश करो। और कुछ मैंने इस तरीके से व्यूज़ बनाए हैं, तो आप देख सकते हो। बस पेंसिल पेंसिल से हम क्या क्या कर सकते हैं। कलर मीडियम को आप हटा दो, पेंसिल से ही आप कितना अच्छा क्रिएट कर सकते हो, ये बहुत बड़ी चीज़ है। तो I hope आपको देखो देखने एक लाइट कितनी अच्छी निकल के आ रही है। सो ये जितना आप काम करोगे उतनी आपकी नॉलेज बढ़ेगी। और ये कुछ मैंने कॉलेज ऑफ art में बनाए थे स्केचेस, आप देख सकते हैं। कॉलेज ऑफ art में जो डेट दे रखी है थर्टीन नाइन नाइनटीन। ये ऐसे ही नॉर्मल sketch जो मैं प्रैक्टिस करता रहता हूँ। देखो ये मैटर नहीं करता है कि मेरे प्रैक्टिस करने से क्या मिलेगा, बस करते रहो। और ये मैंने गाजियाबाद रेलवे स्टेशन में बनाया था, डॉगीज बैठे हुए थे, डॉगी तो मतलब एक ही था, तो मैंने उसका अलग अलग डिफरेंट वे में sketch किया है, आप देख सकते हो। मैं तो बस बोलता हूँ जो मिले उसका sketch करो, ये आप देख सकते हो। जितना आपका पेंसिल, जितना आपका मैनुअल स्ट्रांग होगा ना, उतना आपको कोई टक्कर नहीं दे सकता है। जितना आप पेंसिल में अच्छा काम कर लोगे ना, उतनी अच्छी बात होगी। ऐसे मतलब बहुत सारे प्रैक्टिस काम, मतलब वही है कि ये आप थोड़ा सा पेंसिल कलर में देख सकते हो, ऐसे स्टिल लाइफ। सो sketching में ये मैटर नहीं करता कि आप क्या बना रहे हो, आप कुछ भी बना सकते हो, कुछ भी जो आपको लगता है। ये स्केचेस आप देख सकते हो। और ये मेरी स्केच बुक बहुत सारी हैं, सो वही है कि मैं एक वीडियो में सारी स्केच बुक तो नहीं दिखा सकता हूँ। सो ये देख सकते हैं कि एक मैंने मेट्रो में स्केचेस बनाए हुए हैं, बस जल्दी स्पीड स्पीड में किए गए काम है। ये कुछ रेलवे स्टेशन में मैंने बनाए थे, बस ऐसे ही हैं, बस आप कुछ पोर्ट्रेट वर्क हैं तो आप देख सकते हो। मतलब कि इतने सारे मैंने स्केचेस बनाए कि एक वीडियो भी कम पड़ेगी, मतलब एक घंटे की बनाऊँ तब भी वो कम पड़े, बट फिर भी जो मेरे को लगता है कि जो मुझे आपको दिखाना चाहिए वो मैं दिखा रहा हूँ स्केचेस। बहुत लाइट उसमें है।
सो ये है कि आप फील लाइंस कैसे, एक जो डर होता है ना लोगों का sketching प्रति। और अभी मेरा ऑनलाइन sketching भी चल रहा है, किसी को अगर मेरे से पर्सनल sketching सीखनी है सो आप सीख सकते हो। मैंने आपको नंबर बता दिया, मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ अपना नंबर, व्हाट्सएप नंबर जो मेरा है, किसी को अगर कॉन्टैक्ट करना हो, sketching सीखनी हो सो आप नंबर लिख सकते हो nine double five nine four eight zero nine eight nine. So अभी मेरी ऑनलाइन क्लास तो चल ही रही है, सो अगर किसी को ज्वाइन करना है ज्वाइन भी कर सकता है। सो आप देख सकते हो सारे कुछ लाइव किए गए काम है, कुछ मैंने रेफरेंस से किए हैं और कुछ क्या कहते हैं कि मैंने बस वही है कि अलग अलग वो आपका चॉइस है। ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं होता है कि आप रेफरेंस बना रहे हो ख़राब, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं तो बोलता हूँ काम करो, मेन होता है काम निकल के आना। ये बस ऐसे जल्दी स्पीड में किए, मतलब कि कुछ सेकंड्स में बनाए गए स्केचेस हैं ये। जब आपकी स्पीड बढ़ जाएगी ना तो आप जल्दी जल्दी में काम करना लग जाओगे। सो आप देख सकते हो ऐसे ही एक मैंने sketch बनाया हुआ है थोड़ा सा मैं, और ये कुछ मेट्रो में किए गए काम है, क्योंकि अच्छा मेट्रो में मतलब लाइव काम करने में क्या होता है, आपका जो डर होता है वो दूर होता है। ये आप देख सकते हो। I hope आपको अच्छा लग रहा होगा। और जैसे भी आपको कैसे भी मतलब वीडियो लगी, आप प्लीज़ ज़रूर मेरे को कमेंट बॉक्स में बताइएगा जैसा अच्छा लगा, या कुछ अगर आपको सीखना है या कोई चीज़ पूछनी है तो आप कमेंट में पूछ सकते हो मेरे से। और अगर अभी तक चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। और जो भी आपके आर्टिस्ट फ्रेंड हो उनको भी ये वीडियो ज़रूर शेयर करिएगा, तो उनको भी अच्छा लगेगा कि मैं अब मतलब आगे वीडियो बनाऊंगा तो आपके लिए काम आएगी। और बहुत हम लोग वही होता है ना, बहुत कुछ देख देख के भी सीख जाते हैं, तो एक बहुत ज़रूरी होता है। सो sketching अब हो सकता है कुछ लोग sketching देखेंगे उनको मन भी करेगा कि हम हम खुद ट्राई करें, तो एक अच्छी बात है। और ये मैं मुंबई गया था, मेरा जहांगीर में एग्जीबिशन था, सो क्या कहते हैं कि मैं अपनी दादी के यहाँ रुका हुआ था, तो वहाँ पर मैंने sketch बनाया था। सो काफ़ी अच्छा, मतलब ये कॉम्पोजिशन कितना बेस्ट लग रहा है, आप देख सकते हो। सो वही है कि कुछ भी आप बना सकते हो, ये मैटर नहीं करता है। ये मुंबई का है, सो बस जल्दी जल्दी बनाए गए स्केचेस हैं ये। सो वही है कि आपकी art, ये एयरपोर्ट का ऐसे ही मैंने बनाया था नॉर्मल sketch जल्दी जल्दी में। सो बहुत सारी चीज़ें हैं, काम काम करने कोई लिमिट नहीं होती कि यहाँ तक बस फिनिश हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। जितना आप काम कर सकते हो आप देख सकते हो। सो I hope जिन लोगों ने मेरे से sketchbook tour की वीडियो मांगी थी, I hope आप वो लोग इस वीडियो को देख के काफ़ी खुश हुए होंगे। सो ये है कि आप प्लीज़ कमेंट ज़रूर करना जो लोग बोल रहे थे इस वीडियो के लिए, तो मैंने आपके लिए बना दी। एक्चुअली मेरे पास टाइम भी थोड़ा सा कम रहता है, इसलिए थोड़ा सा वीडियो लेट हो जाता है, because of क्योंकि मेरी ऑनलाइन क्लासेस भी चल रही हैं इस इस टाइम पे, और मैं वीडियो बनाना थोड़ा सा टाइम लगता है मुझे, तो मैंने आज थोड़ा फ्री टाइम निकाल के आप लोगों के लिए वीडियो बनाई है। और मैं आगे भी watercolor की और बहुत सारी चीज़ें हैं जो वीडियो भी दो तीन वीडियो ऐसी हैं जो मुझे बनानी है, मेरे माइंड में है, बट मैं बनाऊंगा। तो थोड़ा सा वेट करो आप लोग, आपको हर वीडियो देखने को मिलेगी। तो आप देख सकते हो ये भी लाइव किया गया काम है। हैचिंग आप देख सकते हो कैसे मैंने यूज़ करें स्ट्रोक्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये sketch आप देख सकते हैं।
हर चीज़ का अपना अपना एक फील है। एक सेकंड वेट कीजिए, थोड़ा सा मैं कैमरा एक एंगल थोड़ा सा वो कर लेता हूँ, जिससे आपको प्रॉपर एक sketch दिखे। तो आप देख सकते हो ये कुछ लाइव किए गए काम है। एक मेरी स्टूडेंट है, उसका मैंने लाइव किया था काम। सो बस वही ये काम करते जाओ, क्या कर रही है मैटर नहीं करता, बस करते जाओ, अपने आप इंप्रूवमेंट अपने आप आ जाएगी। ये जो जब, जब एक डर दूर हो जाएगा ना, sketching होता है, sketch कैसे करेंगे कैसे बनेंगे, ऐसा कुछ नहीं है, आप काम करते हो इंप्रूवमेंट अपने आप आ जाएगी। तो बस ये कि बस मैं रेगुलर कुछ ना कुछ बनाता रहता हूँ। आप देख सकते हो कैसे स्ट्रोक्स दिए हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। टेक्निक कैसे आप यूज़ कर रहे हो बहुत मैटर करती है। और भैया आपकी थीम एक टेक्निक तभी डेवलप होगी जब आप रेगुलर काम करोगे। एक या दो बार sketch बनाने से आप कुछ समझ नहीं सकते हो। अब जैसे मेरी एक जीन्स टंगी थी मेरे कमरे में तो मैंने देख के बनाया, तो कुछ भी कॉम्पोजिशन कुछ भी हो सकता है, आप कुछ भी, वही आपका माइंड अगर क्रिएटिव है तो आप कुछ भी बना सकते हो। ये कुछ मेट्रो में किए गए स्केचेज हैं, तो एक फील आप देख सकते हैं इस चीज़ में। ये सारे ऐसे ही मतलब इस तरीके के कुछ प्रैक्टिस वर्क हैं, कुछ जल्दी किए गए काम है। सो ऐसा ही एक पोर्ट्रेट है ये। ये कुछ थोड़ा क्रिएटिव मैंने ट्राई किया था इस तरीके से, अपना बैग एंड स्टूल के ऊपर रख के, तो मैंने आपको दिखा दिया sketch पहले ही। सो ये देख सकते हैं, ये मेट्रो का है, मॉर्निंग का। तो अच्छा लगता है लाइव कैप्चर करना चीज़ों को। पर्सनली मेरे को नेचर एंड फिगर्स को कैप्चर करना अच्छा लगता है और लाइव काम करने में ज़्यादा मज़ा आता है मुझे, तो सही बता रहा हूँ। एक नेशनल म्यूज़ियम में है, उसको मैंने ड्रॉ किया था, तो वहाँ पे एक फिगर था, तो अच्छा लग रहा है। फील टेक्सचर देख सकते हो ना कि एक हाँ एक फील आ रहा है। सो ये चीज़ आप देख सकते हैं इस चीज़ में, इसमें लाइंस एंड इस तरीके का एक व्यू। और ये ट्रेन का है, तो मैंने अलग अलग वे में से ये मेरा लेग है, तो अलग अलग कॉम्पोजिशन, अलग अलग कट होके चीज़ें आ रही हैं। तो वही काम करोगे ना तो आपको कुछ समझ में आने लगेगा। ये कुछ फोर्थ सॉर्टिंग में स्केचेस हैं, आप देख सकते हैं इस चीज़ में ये कितना एक अच्छा फील आ रहा है, आपको दिख रहा होगा कैसे एक पर्सपेक्टिव दिख रहा है ना इस चीज़ में। बहुत सारे लोगों से यही नहीं बनता है, बट काम करोगे तो आपको समझ में आने लगेगा। अब ये देख सकते हो आप अलग अलग वे में कुछ का बैग रखा हुआ है, कॉम्पोजिशन देखिए किस तरीके से, ये बहुत ज़रूरी होता है कि आप क्या चीज़ बना रहे हो। ये कुछ ऐसे ही मतलब कि पेंसिल से मैंने ट्रीज बनाए हैं। तो और मैं जो आपको स्केचेस दिखा रहा हूँ सिर्फ मेरे अभी के काम है, मतलब बहुत सारे काम मैंने किए हुए हैं, मतलब कि बहुत सारे, और बहुत सारे स्केच बुक हैं जो कि एक बार में दिखा नहीं सकता हूँ। ये कुछ चारकोल में ऐसे ही मैंने स्टार्टिंग में ऐसे जल्दी जल्दी किया गया काम है, हाफ एन आवर में कंप्लीट किया गया काम है। तो बस ऐसे ही ये पूरी वीडियो थी। सो आई होप आप लोग को अच्छी लगी होगी। जैसा भी लगा हो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। इसलिए मैंने आपके लिए वीडियो बनाया कि आप देखो, कुछ थोड़ा सा मोटिवेट हो कि आप भी काम करो। देखो ऐसा कुछ नहीं होता, अगर आप मेहनत करते हो तो आप कुछ भी अचीव कर सकते हो, ठीक है।
sketching ही नहीं, आप कुछ भी, आप आप कोई मीडियम सीख सकते हो। स्टार्टिंग पेंसिल से करो धीरे धीरे करके, अब स्टेप बाय स्टेप अगर आगे बढ़ते हो तो आप अच्छे से बेसिक्स ज़रूर लर्न करना, क्योंकि वही बहुत इंपॉर्टेंट होता है। लाइंस, तो मैं तो यही बोलता हूँ, अगर आज आपने ये वीडियो देखी है तो लाइंस की पहले प्रैक्टिस करना, न्यूज़पेपर के ऊपर बड़े पेन से कैसे भी कुछ भी, पहले अपने अपने माइंड को फ्री रखो, अपने हैंड को फ्री रखो, तभी आप sketching बना पाओगे। So thank you so much सभी को। अच्छा लगा होगा कि आज मैंने आपको लिए आपके लिए एक वीडियो बनाई एंड बहुत सारे लोग को मतलब वेट कर रहे थे वीडियो का। और वैसे ये ये मेरी वीडियो है, बट ये मेरी watercolor की sketch बुक की है जिसमें मैंने इलस्ट्रेशन बनाए हैं। इसकी वीडियो मैं बाद में बनाऊंगा। सो, मैंने ऐसे रख के फ़ोटो क्लिक करने ऐसे खिंचाई थी, तो मैं इसकी वीडियो बाद में बनाऊंगा। जैसे कि अभी तो एक पेंसिल मीडियम दिखा रहा हूँ black and white, so colour medium मैं आपको बाद में दिखाऊंगा, मतलब मीन्स watercolor अगर वेट मीडियम की बात करें। सो ठीक है, thank you so much and please subscribe कर देना एंड अपने दोस्तों को शेयर करना, जिससे कि आपको आगे भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने को मिले एंड बहुत सारी चीज़ें। सो ठीक है, okay, thank you so much, bye bye.